नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष, आप देख रहे हैं QuestionHour Bharat। आप लोगों को भी पता है कि अभी कुछ समय पहले ही जो दुर्गा पूजा चल रही थी, नवरात्रि चल रही थी, bangladesh में क्या हो रहा था, पूरा आगजनी चल रही थी, 1500 के आसपास घर जले, 300 के ऊपर मंदिरों को तोड़ा गया, कितने हिंदुओं को मारा गया, कितने ही हिंदू महिलाओं का रेप हुआ उनके हिंदू होने की वजह से, कितने ही लोग इंजर्ड हुए। लेकिन उसके बाद हम क्या पाते हैं कि BHARAT का एक बहुत बड़ा हिंदू समाज इस बात के लिए शांत बैठा, कोई प्रोटेस्ट नहीं, कुछ नहीं। थोड़ा उनसे भी सीखो जो इसराइल में, पैलेस्टीन में जो मार चलते हैं ना यहूदियों और मुसलमानों के बीच, तो यहाँ वाले जो लोग हैं ना, लिबरल, सेकुलर, मुल्ला मौलाना जो भी लोग हैं, उनका क्या जेन्युइन लगाव है, क्या है, उसके लिए वो लोग प्रोटेस्ट करते हैं, आवाज़ उठाते हैं। INDIA का एक स्टैंड हो चाहे ना हो, उनका एक अपना स्टैंड नज़र आता है ग्लोबली, चाहे वो जितना जायज़ हो ना जायज़ हो, वो नज़र आता है। लेकिन जब भी हमारे हिंदू कम्युनिटी में से किसी के साथ भी कुछ भी गलत होता है, किसी और देश में कहीं भी, यहाँ भी, यहाँ भी अभी निहांग सिखों ने मार दिया, उसके हाथ काट दिए, क्या क्या कर दिया, कोई प्रोटेस्ट नहीं हुआ। और ड्राइवर मिश्रा उसको पकड़ के फार्मर्स या टेररिस्ट या वो जो भी थे, उन्होंने पकड़ के पीट पीट के मार दिया, कोई प्रोटेस्ट नहीं हुआ। पॉलिटिशियन का लड़का तो चलो जेल में है, क्या कर रहा है, कोर्ट देख रहा है, लेकिन जिसकी जान चली गई उसके लिए आपने कोई प्रोटेस्ट नहीं किया कि उसको इंसाफ मिले, वो चेहरे जो वीडियो में आए हैं वो जेल जाएं, उनको फांसी हो या उनको सज़ा मिले, जो भी मिले, उसके लिए आपने कुछ नहीं किया। लिटरली आप अपनी कम्युनिटी के लिए खड़े नहीं हैं। लेकिन जब बात आप पे आएगी किस दिन, आप एक्सपेक्ट करेंगे कि इस भरे बाजार में आप चल रहे हैं, कोई आपके हिंदू होने पे आप पे आपके ऊपर अटैक कर रहा है और आप चाहेंगे कि हमें बचाया जाए हमारे अपने लोगों द्वारा, आपको शायद कोई पूछेगा भी नहीं। जो रवैया आप अपना रहे हैं दूसरों के प्रति, आपके साथ भी वो हो सकता है। अब आते हैं घटना पे। हैदराबाद में अभी एक मिलादुन नबी फेस्टिवल इनका जो भी गया है, उसकी मुबारकबाद देते हुए bangladeshi यूथ लिख के एक बहुत बड़ा पोस्टर टांगा गया bangladeshi इन्फिल्ट्रेटर्स द्वारा। ये यहाँ पे आम बात है कि लोग फेस्टिवल्स की बधाई देने के लिए जो लोग अपने आप को पॉलिटिकल नो मानते हैं कि हमारी आवाज़ दूर तक जाए, हम लोग तो बहुत नेता लोग हैं, पता नहीं क्या है, कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर, तमाम चीज़ें हैं, कई कारण हैं पोस्टर छपवाने के। तो इन लोगों ने अपनी सारी फ़ोटो के साथ सब कुछ बैनर उन्होंने बढ़िया बनवा दिया, लिख दिया बांग्लादेश यूथ, तमाम ये, ये मुबारक मुबारक। अब वहाँ के लोकल्स को दिक्कत हुई, ऑब्वियस सी बात है। अब पुलिस के इंटरफेयर करने की वजह से बांग्लादेश यूथ की जगह मियाँ भाई यूथ आ गया पोस्टर पे। शक्लें अभी भी वही हैं, लोग अभी भी वही हैं, कोई अरेस्ट नहीं, इन्फिल्ट्रेटर वो हैं ये जानते हुए पुलिस चुप है। ऐसा क्यों? अब इससे कुछ चीज़ें आप लोगों को एकदम, अगर आप थोड़े से भी समझदार हैं तो क्लिक करनी चाहिए। पहली चीज़, ये किसके संरक्षण में पड़ रहे हैं, वहाँ का नेता कौन है? असदुद्दीन ओवैसी। हैदराबाद की हिस्ट्री क्या रही है, हैदराबाद को पाकिस्तान से मिलाने की प्लानिंग किसकी रही? ओवैसी के पूर्वजों की, रज़ाकारों की। आज भी हैदराबाद में बैठ के या कहीं से भी ओवैसी का भाई ये कभी भी कह देता है कि हम इतने हैं, तुम इतने हो, आओ लड़ लें, हम मार देंगे, हमें पंद्रह मिनट दे दो। लेकिन एक बार योगी जाके कह देता है कि यहाँ मैं असामाजिक तत्वों को नहीं पलने दूंगा, जेल में भेजूंगा, भारत के खिलाफ कुछ भी हम नहीं टॉलरेट करेंगे और हैदराबाद को भाग्यनगर बनाएंगे, मतलब शुद्धिकरण करेंगे, तो लिबरल्स को प्रॉब्लम होती है। ऑन एन एवरेज बहुत बड़ी तादाद में कुछ सेकुलर हिंदुओं को प्रॉब्लम होती है कि वो हिंदुत्ववादी बन रहा है। क्या क्या खराबी है इसमें? क्या आपको ये एक्सेप्ट है कि इन्फिल्ट्रेटर्स अपने पोस्टर्स लगाएं, इन्फिल्ट्रेटर खुल के अपनी शक्ल दिखाएं कि हम हैं, हम अपनी कम्युनिटी में कुछ भी कर रहे हैं, हमको संरक्षण प्राप्त है और हमें छुआ भी नहीं जा सकता? आपको ये चाहिए? अगर इन्हीं में से कोई एक कल जिहादी, आतंकवादी, कोई बम फोड़ दे, कुछ भी कर दे, क्या वो वैसी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे? अगर हाँ तो ठीक है, अच्छी बात है, पालिए, कल को रिस्पॉन्सिबिलिटी लीजिएगा, इस्तीफा दीजिएगा, जेल जाइएगा, तमाम चीज़ें करिएगा। लेकिन नहीं तो इनको उठा के चेरी पिक करके जिनकी शक्लें हैं एटलीस्ट उनको तो तुरंत इमीडिएट इफेक्ट के साथ अरेस्ट करना चाहिए। और ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, अगर क्या ये चीज़, ये ये घटना अगर उत्तर प्रदेश में हुई होती, कमेंट में लिख के बताओ कि क्या ये अब तक अरेस्ट नहीं हो गए होते। मैं कह रहा हूँ कि ये हो चुके होते अरेस्ट, और अगर नहीं तो किसी की हिम्मत है तो करके दिखा दे उत्तर प्रदेश में फलां फलां bangladeshi या पाकिस्तानी वगैरह वगैरह, अपनी शक्लें डाल दो, ना अरेस्ट हो गए तो बताना। ऐसे ही एक बार हैदराबाद में ही रोहिंग्या फुटबॉल मैच चल रहा था, चाहे जितने इलीगल इन्फिल्ट्रेटर आए हों, अगर वो मुसलमान है तो उनको हैदराबाद में पाला पोसा जाएगा, ओवैसी का वोट बैंक बनाया जाएगा और ओवैसी बार बार जीत के आएंगे। सेम मापदंड पे ममता बनर्जी भी चल रही हैं और सेम मापदंड पे अखिलेश यादव भी चलना चाह रहे हैं। और अब आजकल महाराष्ट्र में भी थोड़ी बहुत, जब से कांग्रेस के साथ विलय और एनसीपी के साथ विलय हुआ है, शिवसेना को भी बहुत प्यार बरस रहा है। खैर, मैं इस वीडियो के माध्यम से चाहता हूँ कि जनता ज़्यादा से ज़्यादा इस बात को सेंटर के कानों तक पहुँचाए, जू रेंगे कि भैया आप हैं सेंटर में, जिस पे ये इल्ज़ाम लगता है कि वो मुसलमानों के नरसंहार का कारण है, जिस पे ये इल्ज़ाम लगता है कि गोधरा कांड उसी ने कराया, जिस पे ये इल्ज़ाम लगता है कि मुस्लिम हेटर है वो अगला, जिस पे ये इल्ज़ाम लगता है कि वो गोडसे का प्रेमी है, हिंदुत्ववादी है, वगैरह वगैरह वगैरह, जिस जिसको इल्ज़ाम लगाना जो करना करता रहता है, उसके बावजूद उसके बावजूद आपको इतना समर्थन मिलता है और आप दो दो बार पावर में आते हैं, लेकिन अभी भी आपकी सरकार में ये हिम्मत हो सकती है कि लोग ऐसी हरकतें करते हैं खुलेआम, और इतना समय हो गया है अभी तक कोई अरेस्ट नहीं हुई है, ऐसा क्यों? तो प्लीज़ जनता अगर चाहती है कि जितने भी हैं भविष्य के आतंकवादी ना बने और पकड़े जाएं, तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करिए, अरेस्ट की मांग करिए, अपनी तरफ से जितना हो सके करिए, और प्रोटेस्ट करिए इस बारे में कि दोबारा घटना ना हो। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।